महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री Anil deshmukh को लेकर अभी-अभी कोर्ट की तरफ से एक बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है। आपको बता दूं कि Anil deshmukh को कई महीने पहले ed की टीम ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में गिरफ्तार किया था। सबसे लगातार Anil deshmukh जो है वो जेल के अंदर बंद हैं। लेकिन इन्हीं सब चीज़ों के बीच में कुछ दिनों पहले यानी कुछ हफ्ते पहले Anil deshmukh जो है जेल में फिसल गए थे, गिर गए थे, जिसकी वजह से उनके शोल्डर की जो हड्डी है वो टूट गई थी, जैसा कि अपडेट आई थी उस टाइम। अब उसको लेकर जो Anil deshmukh हैं उन्होंने स्पेशल कोर्ट में एक याचिका दाखिल की है। स्पेशल कोर्ट में याचिका दाखिल करते हुए उनके द्वारा बोला गया है कि उनको अपने शोल्डर की फिर से पूरी तरह से सर्जरी करानी है, तो उस सर्जरी के लिए उनको एक प्राइवेट हॉस्पिटल में एडमिट कराने का मौका दिया जाए। मतलब कि एक तरीके से उनको प्राइवेट हॉस्पिटल में भेज दिया जाए, वहीं पे उनका जो है सर्जरी किया जाएगा, ऐसा उनके द्वारा रिक्वेस्ट किया गया था। लेकिन अभी अपडेट आ रही है कि इसका ed की टीम ने जमकर विरोध किया है। ed की टीम ने बोला है कि अगर Anil deshmukh को अपना सर्जरी कराना है तो उनको जो है जे जे हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाए। जे जे हॉस्पिटल में सारी की सारी सुविधाएं उपस्थित हैं, वहां पर ये अपना सर्जरी करा सकते हैं, लेकिन इनको प्राइवेट हॉस्पिटल में एडमिट होने की ज़रूरत नहीं है। बाय the way मंगलवार तक इस पर फाइनल अपडेट आएगा कोर्ट की तरफ से, स्पेशल कोर्ट के द्वारा फैसला लिया जाएगा। देखते हैं कोर्ट के द्वारा क्या फैसला लिया जाता है। इधर जो है ed की टीम ने सीधे सीधे बोला है कि Anil deshmukh की इस याचिका पर सुनवाई करके कोर्ट की तरफ से इनको कोई राहत नहीं देना चाहिए, इनको अगर देना भी चाहिए सिर्फ और सिर्फ जे जे हॉस्पिटल भेजना चाहिए। आपका क्या ओपिनियन है इस पर? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।